एक्साइब 7.2 फिनिश राज स्टार्ट एक्जाम्स एक्साइब 7.3 स्टार्ट करेंगे तक फिनिश हो गया था एक्जाम्पल समस्ट 7.3 में फॉर्मिला पहले बात कर लेते एरिया ओफ ट्राइंगल की एरिया ओफ ट्राइंगल is equal to 1 by 2 based into height एक फॉर्मिला यह रहेगी दिफरी फॉर्मिला क्या है कि एरिया ओफ ट्राइंगल की area of ट्राइंगल is equal to यही फॉर्मिला मैंने याद रखना area of triangle ki area of triangle is equal to 1 by 2 क्या एगा 1 by 2 bracket x1 bracket y2 minus y3 x1 bracket y2 minus y3 plus x2 bracket y3 minus y1 plus x3 bracket y1 minus y2 यह फॉर्मिला पर डिपेंड करेंगा ओके सो चलो यह फॉर्मिला से अपने स्टार्ट करेंगे एक्साइज 7.3 एक्साइज 7.3 का फर्ट सम अपने रीड करतें क्या बोला गया है फाइंड एरिया आप्राइंगल वूज वट आइस आपको दे दिये गये ट्राइंगल के 23-102-4-5-13-552 दो सम दिये गए दो सम के अपने को वंटेज साइज दे दिये गये लेस्ट करेंगे सम में फस्ट फर्स प्रेसान नंबर वन नंबर वन का वण प्रेसान नंबर वन का one ले ले लेते आपको एक की वाल्ली कितनी दी है 2 3 B की value minus 1 0 and C की value 2 minus 4 ये तीन चीज़े आपको यहाँ पर दिये गई है चोलो अभी अपने क्या करेंगे area of triangle आपको find करना है area is equal to a की बार formula लिखूंगा बागी का time आपको हर बार formula लिखनी है x1 bracket y2 minus y3 plus x2 bracket y3 minus y1 plus x3 bracket y1 minus y2 इस टाइप का आपको sum दिया गया गया 1 by 2 का 1 by 2 x1 की value कितनी है यहाँ पर find out करेंगे x1 की value कितनी है 2 जबके y2 की value 0 minus y3 की value minus minus plus 4 plus x2 की value minus 1 इसमें खास यही ध्यान रखना है कि आपको value में कहीं mistake ना गरो आप sum तो बहुत easy है बट value में कहीं ना कहीं mistake होने के chance है minus 4 y3 की value y1 की value minus 3 आएगा plus 3 ता लेकिन sign minus कि इसलिए minus 3 आएगा जबके x3 की value 2 y1 की value 3 और यहां पर y2 के value 0 1 by 2 का 1 by 2 2 bracket 4 plus minus 1 bracket minus 7 plus 2 bracket 3 multiply कर दो 2 4 0 8 7 1 0 7 plus 7 आएगा और 3 2 0 6 तो answer आपको कितना मिलेगा 1 by 2 का 1 by 2 8 plus 7 plus 6 21 तो आप पांसर क्या मिलागा 21 by 2 square units एरिया इसलिए अपने क्या लिखेंगे square लिखेंगे next हम पर चलेंगे इसी का इस एक second part है टू नंबर जिसमें आपको a b c की value दे दी गई है एकी value minus 5 minus 1 बी की value 3 minus 5 और c की value 5 2 इस type का आपको दे दिया गया है इसके बाद आपको क्या करना है कि चलो अभी आपको एरिया ही find out करना है मैं directly area find out करना लिख देता हूं फॉर्मला नहीं लिखूंगा इस बार x1 x1 की value कितनी है minus 5 y2 minus y3 minus 5 minus 2 plus x2 की value 3 x3 minus y1 minus minus plus 1 हो जाएगा plus x3 bracket x3 के bracket में हैगा y1 y1 minus y2 minus 1 minus minus plus 5 इसके बाद 1 by 2 का 1 by 2 minus 5 का minus 5 minus 5 minus 2 minus 7 plus 3 का 3 2 plus 1 3 5 का 5 4 1 by 2 का 5 7 जार 35 3 3 जार 9 5 4 जार 20 प्लस कर दो 35 प्लस 9 प्लस 20 64 64 divided by 2 तो कितना एगा 32 स्क्वार यूनिट्स क्वेशन नमबर टू का फर्स्ट यहां पर भी दो पार्ट आपको दिये गए यहां पर आपको गया करना है यहां से से की वैल्यू कितनी है सेवन माइनस तू बी वैल्यू जबकि फाइव वान एंड एंडन सी की वैल्यू 3 और के इस टाइप का आपको दिया गया है रेकले अपने क्या करेंगे एरिया फाइंड़ आउट करेंगे AgesSo right area ऐीश अपनों को पता चल जाएगा कितना square एडिट यह होगा मैं सो लेकिन यह पर एरिया की जगे पर अपने क्या लिखेंगे zero i One by two bracket x1 य नुद गाई questa and y1- attack y2- attack y2- and y3-ichام 3-1-1-3-3-1-1-3-1-1-3-1-1-2 लेकिन यहां पर क्या है गाएगा जीरो यहां पर 0 क्यों हैगा क्यों कि वह को लिनियर पॉइंट्स है तीन तीन इसलिए मैंने आप चीन लिखा था सेवन अंदर ब्ल्टिप्लाय कर दो 7 1 0 7 minus 7 k plus 5 into k 5 k 5 2 0 10 minus 2 minus 1 minus 3 3 3 0 9 minus 9 is equal to 0 अभी 2 को उठा के सामने ले जाएंगे तो 2 multiply 0 तो answer तो 0 मिल गया आपको यहाँ पर बात करेंगे minus 5 k minus 7 k plus 5 k so कितना आएगा minus 2 k 10 minus 9 1 आएगा 1 plus 7 8 8 को उठा के अपने सामने लिए तो 8 is equal to plus 2 k तो k की value क्या मिलेगी 8 upon 2 तो कितना आएगा 4 k की value कितनी मिली आपको 4 मिली इसी तरह second sum के अपने बात करेंगे जहाँ पर आपको a की value given है 8 1 B की value given k minus 4 and c की value भी आपको given है 2 minus 5 इतने value आपको given है यहाँ पर भी same method से same sum करेंगे बटाई सीज है वो linear point इंवेडरी ट्राइंगल से इसलिए अपने लेंगे जिरो लेंगे 1 भाइटू Ooh x1 y2 minus y3 plus x2 bracket y3 minus y1 plus x3 bracket y1 minus y2 minus minus plus हो जाएगा 0 2 को उटा के सामने ले जाओ 0 हो जाएगा 2 के वेले मतलब 2 निकल जाएगा 8 bracket minus 4 plus 1 plus 5 तो 1 आएगा bracket में अंदर multiply कर दो minus 5 k minus k या तो फिर इस तरह ना करना हो तो minus 5 minus 1 minus 6 k बाद में लिख देंगे minus 6 k 2 4 plus 1 5 5 2000 10 8 minus 6 k plus 10 is equal to 0 minus 6 k को उटा के सामने ले जाओ तो 10 plus 8 18 is equal to 6 k तो के की वेल्यू क्या मिली गी एटी अपॉन 6 6 3 018 के की वेल्यू क्या मिले आपको 3 मिली नेक्स हम पर चलेंगे प्रसन नंबर 3 करना आपको क्या दिया हुआ है फाइंड एरिया ओफ ट्राइंगल आपको फाइंड करना है फॉर्म दबाइद जॉइनिंग दा मीड पॉइंट से जॉइन किया उसका आप दा साइट्स आप ट्राइंगल वूज वर्टाइस इस आफ जिरो माइनस 12103 और इसका रेशियो भ कि दिस लेगा करेकर करेकर कि एक वरक्ताइस डिये गए जीरो माइनस वन बीक वरक्ताइसइस आपको दिये गए जिरो थ्री उसका मीड पॉइंट यहां पे मीड पॉइंट में द्रो गर रहा हूं तिनों तिन के कि एबीसी के मीर्ट पॉइंट है यह डी है यहां पर ई और यह f सबसे पहले मीर्ट आपको दे दिये गए तो आपको क्या करोगे ज़ितना यह बीकाल टू बीजी कोटिनेट आपको फाइंड करने डी के क्या तरह फाइंड करें मीड़ पोइंट आफ x1 plus x2 by 2 2 plus 0 by 2 और y1 plus y2 by 2 तो answer क्या मिलेगा आपको 2 plus नीचे लिखेंगे थोड़ा बैटर रहेगा 2 by 2 3 plus 1 4 by 2 तो answer आपको क्या मिलेगा 2 1 and 2 cutting okay next इसी तर अपने क्या करेंगे ek coordinate find करेंगे dk बाद ek coordinates ek coordinates find करने के लिए क्या करेंगे अपने इन दोनों का between है 0 plus 0 by 2 and minus 1 plus 3 by 2 इस तरह का बनेगा 0 plus 0 तो 0 by 2 मिला और ये 2 by 2 cutting कर दो तो answer क्या मिलेगा 0 and 1 next चीज की बात करेंगे d e और f के mid point of f इन दोनों का लेना पड़ेगा क्या आएगा 0 plus 2 divided by 2 और minus 1 plus 1 divided by 2 तो 0 plus 2 तो 2 by 2 और 0 by 2 तो answer क्या मिलेगा 1 and 0 यह आपको क्या मिले d e f के coordinates ज्यारा मैं यह पर लिख देता हूं d k 12 e k 01 और उसके बाद f k 10 अभी आपको क्या करना है यह पर coordinate लिख दिए अभी आपको अब डी एफ का area find करना है अब एरिया आफ ट्राइंगल डी एफ क्या करेंगे area find आउट करेंगे area find करने से अपने को पता चलेगा और उसके बाद दोनों का area find करने का दोनों का रिच्यों भी तो लेना है 1 by 2 bracket x1 पहले अपने def का करेंगे तो यह x1 डी एफ x1 x2 x3 1 bracket 1 minus 0 plus x2 bracket y2 minus y3 plus x3 bracket y1 minus y2 इससी तरह आपने क्या find out करेंगे area एरिया ओफ ट्राइंगल एबी सी का एबी सी का एरिया फाइंड आउट करेंगे वन बाइटू एक्स वन एक्स टू एक्स त्री याद रखना कोडिनेट में गलतिया मत करना ने तो आंसर रॉंग आएगा जिेरो ब्रैकेट 1 माइनस थ्री प्लस एक्स टू ब्रैकेट एक्स टू ब्रैकेट वाइटू से मलटिपल य behavior के जिरो हो जाएगा 3 plus 1 4, 4 2's are 8, 1 minus 1 0, 0, अभी 8 divided by 2 करेंगे कितना मिलेगा, 4 units, तो आपको इसका ratio कितना मिला, जबके triangle DEF का area कितना मिला, 1 unit, जबके इन दोनों का ratio कितना मिला, 1 raise to 4, यह उसका क्या मिला, आपको ratio मिला, next 4 number के समपे चलते हैं, question number 4, question 4, read करते हैं, क्या दिया गया, question number 4 में, find the area of quadrilator, उस बटाइस is taken in order में लिखा गया है, minus 4, minus 2, minus 3, minus 5, 3, minus 2, and 2, 3, आपको find out क्या करना है, उसका total area find करना है, quadrilator का, इस टाइप का, आपको quadrilator दिया गया है, फिले draw करके बता देते हैं आपको, आपको थोड़ा सा idea मिलेगा, कि वटाइस है इस तरह से, तो अपने किस तरह का solve करेंगे, यह रहा है, जबके, A की value, minus 4, minus 2, जबके B की value, minus 3, minus 5, C की value, 3, minus 2, and then D की value, 2, 3, इस टाइप का आपको दिया गया है, तो आपने क्या करेंगे, सबसे पहले यहां पर, triangle का ABC का area लेंगे और उसके बाद आपने क्या करेंगे, ADC का area लेंगे, पहले ABC का, फिर ADC का, फिर दोनों का क्या कर देंगे अपने, प्लस कर देंगे, चलो, यह यह procedure पर आगे बढ़ेंगे, चलो, area of, triangle ABC, 1 by 2, bracket, X1, Y2, minus Y3, clear, second, X2, bracket, Y3, minus Y1, plus X3, bracket, minus 2, plus 5, okay, next, minus 4 का 4 रखेंगे, minus 5, plus 2, minus 3, यह तो 3, multiply by 0, यह तो 0 हो जाएगा आपका, इसके लिखना कि जरूर नहीं है, 3 का 3, minus 5, plus minus 2, so 3 आएगा, 1 by 2 का 1 by 2, 4, 3's are 12, plus 3, 3's are 9, 12 plus 9, 21, तो 21 by 2 square units, next, बात करेंगे अपने, area of triangle, ADC, area of triangle ADC की बात करेंगे, इसमें किस तरह करेंगे, 1 by 2, minus 4, bracket, 3, plus 2, अभी इसका लेंगे, अपने A, B, और C में, next, यहां पर लेंगे, x2, y3, minus y2, plus x3, bracket, y1, minus y2, minus 4 का 4, 3 plus 2, 5, 2 minus 2, 0, यह तो 0 हो गया, आपका, minus 3, minus 2, minus 5, 4, 5, 0, 20, minus 20, plus 0, minus 15, तो आंसर क्या मिलेगा, minus 35, minus 35 by 2, so ADC का आंसर कितना मिला, 35 by 2, minus, लेकिन याद रखना, area कभी भी negative नहीं आता, means, area कभी भी negative नहीं आता, तो आपने इसको क्या करेंगे, plus में लिखेंगे, 35 by 2, के फॉर्म में, और यह, अभी इन दोनों का आपको क्या करना है, area of triangle, आपको ABCD का, total ABCD का area find out करना है, area of triangle ABC, plus area of triangle ADC, दोनों का प्लस कोरो, 21 by 2, plus 35 by 2, दोनों के नीचे LCM सेम है, सो 5 plus 16, 3 plus 2, 56 by 2, तो कितना हैगा, 28 square units, chapter यहां पर done, जो लास्ट वाला question है, वो 9 के वर्टेसाइस लेके, आपको इसका मेलग video बनाऊंगा, लास्ट वाले का, यहां तक रखेंगे,